नमस्कार, welcome to filmy Shankar channel. आज पेश कर रहे bollywood की रंगीला गर्ल से नाम से मशहूर हुई अभिनेत्री उर्मिला मातोंडकर की फिल्मी बायोग्राफी जान लीजिए। फिल्मी दुनिया में कई कलाकार ऐसे हैं जिन्होंने चाइल्ड आर्टिस्ट के तौर पर अपने फिल्मी कैरियर की शुरुआत की थी। ऐसे ही एक कलाकार है bollywood की रंगीला गर्ल यानी उर्मिला मातोंडकर। उर्मिला मातोंडकर ने फिल्म मासूम से अपने फिल्मी कैरियर की शुरुआत की थी। बताया जाता है कि मासूम उर्मिला की तीसरी फिल्म थी। इससे पहले वह मराठी फिल्म जाकोल और Hindi Film कलयुग में बाल कलाकार के रूप में काम कर चुकी थी। हालांकि इन दोनों फिल्मों ने उन्होंने लड़के का किरदार निभाया था। उर्मिला मातोंडकर एक bollywood अभिनेत्री और मॉडल है। उनका जन्म 4 फरवरी उन्नीस सौ चौहत्तर को मुंबई में हुआ था। उन्होंने पुणे विश्वविद्यालय से दर्शन शास्त्र में डिग्री हासिल की। 3 मार्च 2016 को उर्मिला ने अपने long time boyfriend Mohsin Akhtar Mir से शादी कर ली। वह कश्मीर बेस्ड बिजनेसमैन और मॉडल है। साल 1980 में उर्मिला मातोंडकर ने फिल्म कलयुग से चाइल्ड आर्टिस्ट के तौर पर डेब्यू किया था। बाल कलाकार के रूप में अपनी दूसरी फिल्म में उर्मिला ने फिल्म मासूम के गाने लकड़ी की काठी से ध्यान आकर्षित किया। सालों बाद भी यह गाना आज भी दर्शकों द्वारा पसंद किया जाता है और छोटे बच्चों के बीच पसंदीदा बना हुआ है। उर्मिला मातोंडकर ने साल 1991 में फिल्म नरसिया में मुख्य अभिनेत्री के रूप में डेब्यू किया। रंगीला, जुदाई, सत्या जैसी फिल्मों में अपनी भूमिकाओं के साथ उन्होंने खुद को मुख्य धारा की हिंदी सिनेमा की लोकप्रिय अभिनेत्री के रूप में स्थापित किया। इन तीनों ही फिल्मों को फिल्म फेयर पुरस्कार के लिए नामित किया गया। इसके बाद तो उन्होंने लोगों द्वारा पसंद की जाने वाली फिल्मों की एक लंबी श्रृंखला में काम किया। इनमें मुख्य है कौन, प्यार तूने क्या किया, भूत और एक हसीना थी, चमत्कार, नैना, ब्लैकमेल, दौड़, दीवाने, खूबसूरत, दीवानगी, अफलातून, जंगल, दिल्लगी, पिंजर और बनारस। 1998 में उर्मिला फिल्म चाइना गेट के गाने छम्मा छम्मा में नजर आई थी। रिलीज के बाद गाना तुरंत ही सुपरहिट हो गया और इसे दर्शकों का ढेर सारा प्यार मिला। अभिनेत्री उर्मिला मातोंडकर के फिल्मी कैरियर की बात करें तो फिल्म चमत्कार में शाहरुख के साथ उनकी यह फिल्म हिट रही और उर्मिला को भी इसके लिए तारीफ भी मिली। इसके बाद उन्होंने कई फिल्मों में काम किया। साल 1995 में राम गोपाल वर्मा ने उन्हें फिल्म रंगीला के जरिए एक अलग अंदाज में दर्शकों के सामने पेश किया।
आमिर खान और जैकी श्रॉफ स्टारर यह फिल्म सुपरहिट रही और उर्मिला मातोंडकर का करियर बुलंदियों पर पहुंच गया। फिल्म भूत के में किए दमदार अभिनय के लिए Urmila Matondkar को Filmfare award, Zee cine award और स्टार स्क्रीन अवार्ड से नवाजा जा चुका है। इसके अलावा वह तीन बार आई I F A awards के लिए भी नामांकित हो चुकी है। ऐसा कहा जाता है कि राम गोपाल वर्मा से उर्मिला मातोंडकर की नज़दीकियां बढ़ चुकी थी और उनके कारण ही उर्मिला मातोंडकर को इंडस्ट्री में काफ़ी काम मिल रहा था, लेकिन जितना काम मिल रहा था उतना ही वो लोगों से दूर भी हो रही थी। दरअसल bollywood फिल्म इंडस्ट्री में कई लोग हैं जो राम गोपाल वर्मा को पसंद नहीं करते, इस कारण से वे उर्मिला को अपनी फिल्मों में नहीं लेना चाह रहे थे। धीरे धीरे यह बात उर्मिला के लिए परेशानी का सबब बन गई और उनका फिल्मी करियर ढलान पर आ गया। साल 2014 में उनकी आखिरी फिल्म अजूबा आई थी, जो बॉक्स ऑफिस पर पूरी तरह से पिट गई और उसके बाद उर्मिला मातोंडकर का फिल्मी करियर चौपट हो गया। उर्मिला मातोंडकर ने हिंदी सिनेमा के अलावा मलयालम, मराठी, तमिल और तेलुगु फिल्मों में भी काम किया है। इन दिनों अभिनेत्री उर्मिला मातोंडकर पूरी तरह से राजनीति में सक्रिय है। दोस्तों, उर्मिला मातोंडकर का फिल्मी बायोग्राफी वाला वीडियो आपको पसंद आया होगा। ऐसे ही मनोरंजन वीडियो देखने के बाद लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।